सामाजिक क्रिया सोशल एक्शन रहे चैप्टर की शुरुआत करते हैं। तो सामाजिक क्रिया क्रिया का शाब्दिक अर्थ होता है कार्य। कर्म अर्थात संस्कृत भाषा के क्र धातु से बना हुआ है। क्र का अर्थ है करना। तो कर्म शब्द का प्रयोग व्यापक अर्थों में हिंदू धर्मशास्त्रों, भारतीय दर्शन आदि में देखा जा सकता है। भारतीय दर्शन में भी संपूर्ण जीवन को कर्म बताते हुए लिखा है, जीवन ही कर्म है। लेकिन इसे हम समाजशास्त्र की परिभाषा में देखें तो समाज वैज्ञानिकों की अपेक्षा समाजशास्त्रियों के व्यक्ति के व्यवहार की ओर निश्चय ही अवश्य ध्यान देना चाहिए, क्योंकि उनकी रुचि विशेष रूप से सामाजिक क्रिया की प्रकृति को जानने में होती है। तो समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण से हम यदि बात करें तो समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण से किसी उद्देश्य की पूर्ति के लिए किया जाने वाला व्यवहार क्रिया कहलाता है। अब हम बात करते हैं सामाजिक क्रिया की परिभाषा एवं अर्थ। समाजशास्त्र में सामाजिक क्रिया की अवधारणा को सर्वप्रथम अल्फ्रेड मार्शल ने देखा था और इन्होंने इसके संबंध में कुछ इसके अर्थ बताए थे और इसकी परिभाषा दी थी। जैसा कि वेबर ने, सबसे पहले वेबर ने सामाजिक क्रिया की निम्न परिभाषा दी है कि किसी क्रिया को तब सामाजिक क्रिया कहा जा सकता है जब व्यक्तियों तथा व्यक्तियों के द्वारा लगाए गए व्यक्तिनिष्ठ अर्थ के कारण वह दूसरे व्यक्तियों के व्यवहार से प्रभावित हो तथा उसके द्वारा उसकी गतिविधियाँ निर्धारित हो। यानी जब कोई व्यवहार किसी दूसरे व्यक्ति के द्वारा के, किए गए व्यवहार से प्रभावित होकर किया जाता है और वह व्यवहार अर्थपूर्ण होता है तो हम इसे सामाजिक क्रिया कहते हैं। वेबर के अनुसार कोई भी क्रिया जब अन्य व्यक्ति की क्रिया से प्रभावित होती है तब वह सामाजिक क्रिया कहलाएगी। इसे दूसरे रूपों में हम इस प्रकार स्पष्ट कर सकते हैं कि मनुष्य के जीवन में अनेक आवश्यकताएं होती है, वह जो भी कार्य करता है उसके पीछे उसका कुछ ना कुछ उद्देश्य अवश्य होता है और इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए ही उसे आचरण करना होता है। अतः समाज में रहकर सामाजिक अंतःक्रिया आवश्यक है और इन्हीं अंतःक्रियाओं के परिणाम स्वरूप सामाजिक संबंध उत्पन्न होते हैं। किंतु सामाजिक क्रिया के अंतर्गत मानव के वे ही व्यवहार सम्मिलित किए जाते हैं जो कि अर्थपूर्ण हो। वेबर उद्देश्यपूर्ण मानव व्यवहार को ही सामाजिक क्रिया कहते हैं और जिस मानव व्यवहार का कोई ना कोई उद्देश्यपूर्ण अर्थ न निकले वह सामाजिक क्रिया की परिधि में नहीं आता है। इसी प्रकार थियोडोरसन व थियोडोरसन के अनुसार क्रिया वह व्यवहार है जिसका व्यक्ति के लिए कुछ अर्थ होता है, अर्थात उसका व्यवहार उद्देश्य निर्धारित करता है। तो सामाजिक समस्या के समाधान के लिए नियोजित प्रयास सामाजिक क्रिया कहलाता है। क्रिया व्यक्ति तथा व्यक्तियों को प्रभावित करते और यह प्रभावित वह सामाजिक क्रिया है। तो पार्सन के अनुसार सामाजिक क्रिया कर्ता की परिस्थिति व्यवस्था में वह प्रक्रिया है जिसका अकेले कर्ता के लिए या सामूहिक रूप से उस व्यक्ति के समूह के व्यक्तियों के लिए प्रेरणात्मक महत्व होता है।
नेक्स्ट हम बात करते हैं सामाजिक क्रिया के तत्वों के बारे में। तो सामाजिक क्रिया में कौन-कौन से तत्व होने चाहिए? इसमें सर्वप्रथम कर्ता होना चाहिए। कर्ता यानी जो क्रिया से संबंधित है और जो क्रिया की रचना कर रहा है। स्वयं के लिए शरीर परिस्थिति का एक अंग मात्र है तथा शरीर लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए वह साधन है या स्थिति मात्र है। क्रिया करना तो अहम का ही कार्य है, इसलिए कर्ता के अभाव में क्रिया संभव नहीं होती है। दूसरा है लक्ष्य। तो कर्ता के अनेक लक्ष्य होते हैं, उनमें से वह किसी न किसी लक्ष्य का चयन करके उसकी प्राप्ति के लिए क्रिया करता है। जब लक्ष्य प्राप्त हो जाता है तो क्रिया भी समाप्त हो जाती है। तीसरा है परिस्थितियाँ। डेविस ने सामाजिक क्रिया का तीसरा महत्वपूर्ण वह स्थिति बताई जिसमें क्रिया की जाती है। तो डेविस के अनुसार स्थितियाँ हमेशा बाहर की होती है, कुछ स्थितियाँ स्वयं कर्ता में विद्यमान होती है, अनेक स्थितियाँ सामाजिक होती है और बाह्य होती है, जैसे कानून जिसका पालन करता दंड के भय के कारण करता है। डेविस ने सामाजिक क्रिया से संबंधित स्थितियाँ जो लक्ष्य प्राप्ति को सीमित करती है तथा उसकी उत्पत्ति के तीन स्रोत होते हैं, भौतिक पर्यावरण, आंतरिक योग्यता एवं समाज। उसी प्रकार फोर्थ है साधन। तो मानव के अनेक लक्ष्य आवश्यकताएँ होती हैं, एक लक्ष्य की प्राप्ति सरल तथा जटिल साधनों द्वारा की जाती है। जैसे पत्र लिखने के लिए पेन, पेंसिल, टाइपराइटर किसी भी साधन का चयन किया जा सकता है तथा एक ही लक्ष्य की प्राप्ति के लिए अनेक साधन होते हैं। सामाजिक क्रिया समाजशास्त्रियों के अनुसार इसके विचार। तो सबसे सर्वप्रथम हम पेरेटो की बात करते हैं। पेरेटो ने आ, सभी व्यक्तिगत तथा सामाजिक क्रियाओं के दो मूल आधार बताए थे, लक्ष्य और साधन। आपके अनुसार मानव की क्रियाएँ तार्किक तथा अतार्किक दो प्रकार की होती है। तो पेरेटो ने दो प्रकार बताए, तार्किक एवं अतार्किक। तार्किक क्रियाओं का आधार वस्तुपरक होता है तथा अतार्किक क्रियाओं का आधार व्यक्तिपरक होता है। तार्किक क्रिया में लक्ष्य व साधन दोनों में तालमेल तथा सामंजस्य होता है। ऐसी सामाजिक क्रियाएं आपके अनुसार वस्तुपरक होती है। <clears throat> क्रिया के संबंध में जो मानव के सामने समस्याएँ आती है वो पेरेटो के अनुसार निम्न प्रकार है। लक्ष्यों की अज्ञानता के कारण कर्ता के लिए तार्किक एवं अतार्किक साधनों को समझना कठिन हो जाता है। तो परलौकिक लक्ष्य की स्थिति में कर्ता के लक्ष्य एवं साधन के बीच उचित तथा अनुचित संबंधों का निर्णय लेना भी कठिन कार्य हो जाता है। कर्ता के लिए उचित तथा अनुचित कार्य को ज्ञात करना एक समस्या बन जाती है और एक कार्य एक स्थिति में उचित हो सकता है, वही कार्य दूसरी स्थिति में अनुचित हो सकता है। अब है अतार्किक क्रिया के तत्व क्या क्या हैं। तो अतार्किक क्रिया में आता है आपकी मूल प्रवृत्तियाँ, चालक, रुचि, मनोभाव या भ्रांत तर्क। ये पेरेटो ने अतार्किक क्रिया के पांच कारक बताए हैं।
नेक्स्ट हम बात करते हैं मैक्स वेबर के विचारों के बारे में। तो मैक्स वेबर ने अपनी पुस्तक the theory of social and economic organisation में समाजशास्त्र को सामाजिक क्रियाओं के अध्ययन करने वाला विज्ञान बताया है। इन्होंने बताया था कि समाजशास्त्र वह विज्ञान है जो सामाजिक क्रिया के व्याख्यात्मक बोध द्वारा उसी दिशा में क्रम तथा परिणामों के कार्य कारण विश्लेषण पर पहुँचने का प्रयास करता है। आपके अनुसार समाजशास्त्र को सामाजिक क्रिया में विद्यमान कारणों तथा उसके परस्पर संबंधों, प्रभाव आदि का विश्लेषण करना चाहिए। इन्होंने उनके अनुसार कोई भी क्रिया जब अन्य व्यक्तियों की क्रिया से प्रभावित होती है तभी वह सामाजिक क्रिया कहलाएगी। आगे हम बात करते हैं सामाजिक क्रिया की विशेषताओं के बारे में। तो सामाजिक क्रिया की विशेषताएँ में सबसे पहले हम बात करते हैं दूसरों के प्रति उन्मुख। हमने जो सामाजिक क्रिया अभी करी है वो दूसरों के प्रति उन्मुख होनी चाहिए, यानी यह क्रिया दूसरों के संभावित भूत, वर्तमान तथा भविष्य के व्यवहारों की ओर उन्मुख हो सकती है। सामाजिक क्रिया में दो या दो से अधिक व्यक्ति होने चाहिए, क्योंकि अकेले जो हम क्रिया करते हैं वह सामाजिक क्रिया नहीं कहलाएगी। तो ये आपस में एक दूसरे के व्यवहार को प्रभावित भी करें। सामाजिक क्रिया परिचित या अपरिचित के साथ भी हो सकती है। क्रिया भूत, वर्तमान या भावी अनुमित व्यवहार के द्वारा भी प्रभावित हो सकती है। वर्तमान रक्षा के लिए हो सकती है, भविष्य के हमले को सुरक्षित करने के लिए हो सकती है। जैसा हम एक इसको उदाहरण से समझा सकते हैं कि सामाजिक क्रिया में मुद्रा विनिमय का साधन है जिसे प्रत्येक कर्ता भुगतान के रूप में स्वीकार करता है, क्योंकि उसे आशा है कि भविष्य में अपरिचित लोग अवसर आने पर मुद्रा को विनिमय कर सकेंगे। उसी प्रकार सामाजिक क्रिया में भी आपका व्यवहार दूसरों के व्यवहार से प्रभावित होता है तो ही वह क्रिया सामाजिक क्रिया होगी। नेक्स्ट हम बात करते हैं प्रत्येक क्रिया सामाजिक क्रिया नहीं है। इसके अनुसार यदि बाह्य क्रिया यदि पूर्ण रूपेण जड़ तथा निर्जीव वस्तुओं के प्रति उन्मुख होती है तो वह असामाजिक क्रिया होगी। सामाजिक क्रिया की रचना व्यक्तिनिष्ठ दृष्टिकोण करता है जब वह दूसरों के व्यवहार के प्रति उन्मुख होता है। धार्मिक व्यवहार सामाजिक व्यवहार क्रिया नहीं होता है। यदि आप ईश्वर का ध्यान लगा रहे हो, अकेले बैठे हुए हो, प्रार्थना कर रहे हो तो वह सामाजिक क्रिया नहीं होती है। हाँ, लेकिन वह सामाजिक क्रिया जब कहलाएगी जब किसी का, जैसे कि किसी पंडित से आपका व्यवहार प्रभावित हो रहा है, कोई पंडित आपको पूजा करवा रहा है। इसी प्रकार प्रत्येक प्रकार का मानवीय संपर्क भी सामाजिक संपर्क नहीं होता है। जैसे कि मानव प्राणियों का प्रत्येक प्रकार का संपर्क सामाजिक लक्षण वाला नहीं होता है, वह उसी सीमा तक सामाजिक कहलाता है जब तक अर्थपूर्ण तरीके से दूसरों के व्यवहार के प्रति उन्मुख हो।
नेक्स्ट है, सामाजिक क्रिया समरूप नहीं होती है। सामाजिक क्रिया ना तो अनेक व्यक्तियों द्वारा एक सी को कहते हैं और ना ही क्रिया को कहते हैं जो केवल दूसरे व्यक्तियों द्वारा प्रभावित होती है। इसको हम एक उदाहरण से समझ सकते हैं, जैसे कि बारिश हो रही है और बारिश से सड़क पर लोग छाता खोल लेते हैं, तो क्योंकि यह क्रिया बारिश से प्रभावित हो रही है इसलिए यह क्रिया सामाजिक क्रिया नहीं होगी, क्योंकि छाता खोलने वाले लोगों की क्रिया एक दूसरे से प्रभावित नहीं हो रही है। सभी लोग बारिश से ही अपनी रक्षा कर रहे हैं, तो उसके कारण यह क्रिया एक सी होती है। उन लोगों ने वर्षा से प्रभावित होकर ये छाता खोला है, ना कि एक दूसरे को देखकर। जबकि किसी ने यहाँ पर किसी की क्रिया किसी से प्रभावित नहीं हो रही है। लेकिन अगर बारिश नहीं है और किसी अमुक व्यक्ति ने छाता खोला है और आपने भी उसे देखकर छाता खोला है, तो यह क्रिया सामाजिक क्रिया कहलाएगी, क्योंकि यहाँ पर आपका व्यवहार जो था वो सामाजिक व्यवहार आपके दूसरों के व्यवहार से प्रभावित हो रहा है। तो अभी हमने ऊपर पढ़ा था कि सामाजिक क्रिया के लिए ये एक महत्वपूर्ण एक आवश्यकता है कि आपका व्यवहार सामाजिक व्यवहार होगा, वह दूसरों के व्यवहार से प्रभावित होगा, तभी वह क्रिया सामाजिक क्रिया कहलाएगी। नेक्स्ट हम बात करते हैं वेबर के सामाजिक क्रिया के प्रकारों के बारे में। तो वेबर ने बताया था कि कर्ता के अनेक लक्ष्य होते हैं और इन लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए उसके पास अनेक साधन होते हैं। ये लक्ष्य तथा साधन समाज सम्मत एवं विरोधी होते हैं तथा कर्ता इसका चयन अपने विवेक एवं तार्किकता के आधार पर करता है। कुछ लक्ष्य ऐसे भी होते हैं जो पूर्ण होने पर भविष्य में साधन का कार्य करते हैं। इन्हीं साधनों एवं लक्ष्यों के चयन की तार्किकता की प्रक्रिया के आधार पर वेबर ने सामाजिक क्रिया के चार प्रकार बताए। ये चार प्रकार थे: तार्किक क्रिया, मूल्य अभिमुख तार्किक क्रिया, पारस्परिक क्रिया और भावनात्मक क्रिया। तार्किक क्रिया, वेबर ने सामाजिक क्रिया का जो प्रथम प्रकार तार्किक बताया था, जिसे कि जर्मन भाषा में हम स्क्वेलेशियोनालिट यानी विवेकी क्रिया भी कहते हैं। तो मैक्स वेबर के अनुसार यह क्रिया तार्किक क्रिया तथा विवेक अभिमुख क्रिया होगी। अब इस क्रिया के ही संबंध में जो वेबर ने नेक्स्ट बताया था कि व्यक्ति सामाजिक क्रिया अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए ही करता है। और इस संबंध में जब व्यक्ति तर्क द्वारा कोई लक्ष्य प्राप्त करता है और उसकी प्राप्ति के लिए साधन का उपयोग योजनाबद्ध तरीके से करता है, तो वह क्रिया जो होगी वो तार्किक क्रिया होगी। दूसरी क्रिया है मूल्य अभिमुख क्रिया। मूल्य अभिमुख क्रिया जो है, मूल्य अभिमुख क्रिया अभी हमारे इसके तीन टॉपिक बचे हैं, मूल्य अभिमुख, भावनात्मक तथा पारस्परिक क्रिया, जिसको हम अपनी नेक्स्ट क्लास में समझाते हैं। नमस्कार।